आइए सुनते हैं Roald Dahl की short story Lamb to the Slaughter पर आधारित एक हिंदी नाटक बली का बकरा। एडेप्टेशन और निर्देशन Mahesh Umasankar, कलाकार Savitha Samu, Anush Moorthy, Dilip Ratnam, Palak Joshi और Swagato Basumallick. प्रस्तुतकर्ता नाटक।
उड़ी उड़ी जाए, उड़ी उड़ी। हेलो? हाँ माँ, डॉक्टर विजिट। अरे डोंट वरी, डॉक्टर ने कहा सब ठीक है। अभी चार महीने और तो बाकी हैं। पेट से बाहर आएगी तो कूद के आएगी। <laughs> um, स्टीफन, हाँ अभी आता ही होगा। उसका फेवरेट ड्रिंक अभी बनाया। लो आ गया, बाद में बात करती हूँ। Okay bye. Hello darling, सौ साल जियोगे तुम।
Hello darling. इतना जीकर क्या करूंगा? और मरवाओगी क्या?
ओहो, क्या हुआ?
कुछ नहीं, छोड़ो।
अरे कुछ तो है यार। ठीक है, मत बताओ, बहुत थके हुए लग रहे हो। लो अपना ड्रिंक पी लो। अरे रे स्टीफन, धीरे से पियो ना। क्या हुआ है तुम्हें?
कहा ना, कुछ नहीं।
तुम आज इतने गुस्से में क्यों हो? अच्छा, आज पिक्चर देखने जा रहे हैं कि नहीं?
पिक्चर देखने?
भूल गए क्या? आज थर्सडे है, रईस देखने वाले थे। फाइन, तुम मूड में नहीं हो। आज नहीं जाते बाहर, घर पर ही सही। हम्म, चलो कुछ डिनर का इंतजाम करती हूँ।
नो, नहीं चाहिए।
क्यों? अरे तुम्हारा फेवरेट आइटम है गोश्त, गोट लेग, तुम्हारे लिए एकदम special।
I don't want it, I say.
आज क्या हो गया है तुम्हें?
जैस्मिन, जैस्मिन तुमसे कुछ बात करनी है। यहां आके बैठो, बताता हूं।
क्यों? नहीं बैठूंगी, तुम खड़े खड़े बता दो।
जैस्मिन प्लीज बैठो ना, बताता हूं।
आउच, छोड़ो मेरा हाथ, बैठती हूँ। लो अब बताओ।
मैं जा रहा हूं जैस्मिन।
कहाँ? ओह, वो दिल्ली ट्रिप, पर वो तो अगले हफ्ते है।
तुम समझी नहीं, मैं तुम्हें छोड़कर जा रहा हूं।
क्या? छोड़कर? ये क्या कह रहे हो स्टीफन?
वही जो तुमने सुना।
नहीं <laughs> नहीं।
I am sorry Jasmine, मैं जा रहा हूं।
किसके साथ?
वो जेनी।
Is she pretty?
क्या बकवास।
बोलो, है कि नहीं?
हाँ है।
मुझसे भी ज्यादा।
पागल हो गई हो क्या?
पागल मैं? हाँ, पेट में छह महीने की बच्ची है और रोज तुम्हारे चक्कर काट रही हूँ। हाँ, पगली तो मैं ही हूँ।
सॉरी जैस्मिन, मुझे मुझे और कोई रास्ता नहीं मिला।
नहीं मिला तो तो निकालो रास्ता। क्राइम इन्वेस्टिगेटर हो।
बोला ना, नहीं मिला।
ठीक है, मैं निकालती हूँ रास्ता। क्राइम इन्वेस्टिगेटर की बीवी जो हूँ। क्यों ना क्यों ना क्यों ना मुझे भी साथ ले चलो। तुम खुश, मैं खुश, हम सब खुश।
स्टॉप it, बकवास।
कहाँ जा रहे हो? ड्रिंक लेने? It's all over. Drink खत्म, हमारा रिश्ता भी खत्म। क्या जोड़ी है।
तुम कहां जा रही हो?
किचन में और कहाँ?
क्यों?
डिनर बनाने।
मैंने बोला ना। ये क्या?
बकरा है, गोट लेग, दिख नहीं रहा। फ्रोजन है, अच्छा सा तगड़ा मोटा, सिर्फ तुम्हारे लिए।
स्टॉप इट, बोला ना नहीं चाहिए।
छोड़ो मुझे, मेरी मर्जी।
ये गोट लेग मुझे दे दो जैस्मिन।
नहीं दूंगी, छोड़ो मेरा हाथ।
दे दो, दे दो।
नहीं, नहीं।
लो, छोड़ दिया। कुछ भी करो, damn it.
Stephen, our baby, how dare you? I'm going to kill you. I hate you.
Jasmine!
मुझे छोड़ के जाओगे इस हालत में? डिनर नहीं खाओगे? हाँ? लो, बकरा खा गया तेरा सर। Oh Jesus! Stephen, Stephen, ये मैंने क्या किया? तुमने ऐसा क्यों किया स्टीफन? मेरी बच्ची, अब क्या होगा? पुलिस, ओह गॉड, क्या करूं? ओके ओके, तू तू चिंता मत कर बेटी, तुझे छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। सोचने दो, सोचने दो। हाँ, उस दिन उस दिन स्टीफन कुछ कह रहा था, कुछ कुछ मर्डर इन्वेस्टिगेशन के बारे में। याद करो जैस्मिन, ट्राई टू रिमेम्बर।
अरे जैस्मिन, क्या हुआ? गुस्से में हो?
हाँ, मिसेस मिश्रा है ना, she just gets on my nerves. एक दिन जरूर मार डालूंगी उसे।
अरे यार, किसी को मारना है तो मेक इट वर्थ इट ना। वर्थलेस है वो। एक एडवाइस दूं? मैंने बहुत मर्डर्स इन्वेस्टिगेट किए हैं। अगर किसी को मारना है तो दो चीज याद रखो। पहले क्रिएट एन एलिबाई। पुलिस को सोचना चाहिए कि तुम कहीं और थी। दूसरा, डिस्ट्रॉय द मर्डर वेपन, जला दो उसे, फिर कोई नहीं पकड़ेगा तुम्हें।
यस, मर्डर वेपन। उसने कहा जला दो। ज, जला दो कैसे? हाँ, कि, किचन ओवन में डालती हूँ।
ओके, डाल दिया। अब नेक्स्ट बस एलिबाई। कहाँ जाऊं मैं? थॉमस फूड शॉप, ठीक है। थॉमस, मुझे दो किलो। नहीं। Oh Jesus. Relax Jasmine, relax. Thomas, मुझे पाव किलो कांदा और पाव किलो बटाटा चाहिए। Okay, that sounds much better.
ओ तेरी खातिर पहले से ही जालिमा। ओ, आइए मैडम, आइए आइए। कैसे हैं आप? हैं, बैठिए बैठिए। लगता है बारिश आने वाली है। इस हालत में आपको नहीं आना चाहिए था। मैं सुदेश को भेज देता।
कोई बात नहीं थॉमस जी, बस घर से बाहर आने का मूड था। पाव किलो कांदा और पाव किलो बटाटा चाहिए।
अभी लाया। अरे सुदेश, मैडम के लिए पाव किलो कांदा और पाव किलो बटाटा लाना। मैडम, लगता है घर में बकरे का सूप बन रहा है। हम?
क्या?
अरे हमें सब पता है मैडम। हम्म, कल ही तो बकरे की टांग भेजा था स्पेशल आपके लिए। फिर आज कांदा बटाटा जरूर स्टीफन जी का फेवरेट होगा। <laughs> तो मैंगो आइसक्रीम भी पैक कर दूं?
मैंगो आइसक्रीम
हाँ, उनकी फेवरेट, और शायद आपका भी। दो महीने से हर फ्राइडे को लेकर जाते हैं।
दो महीने से?
क्या मैडम हैं, आपको पता नहीं? सब कुछ खुद खा गए क्या? <laughs>
हाँ, शायद खुद खा गए, सब कुछ खा गए।
फ्रिज में देखिए मैडम, कहीं छुपा होगा।
हाँ, जरूर देखूंगी।
ठीक है, अभी गया और आपका सामान ले आया। अ, मैडम क्या हुआ?
सो सॉरी थॉमस, हाथ लग गया।
ओ कोई बात नहीं मैडम, कोई बात नहीं। आपको चोट नहीं लगी?
नहीं
हाँ, वैसे तो पुराना स्टॉक था, छोड़िए। ये लीजिए आपका सामान। बारिश होने वाली है, जल्दी निकलिए। छतरी चाहिए?
नहीं, बस थैंक यू, चलती हूँ।
अरे सुदेश, अब तूने क्या फोड़ डाला है? आज तोड़ फोड़ का त्योहार है क्या?
हेलो डार्लिंग, मैं वापस आ गई हूँ। बस ट्रैफिक में फंस गई थी और इस हालत में चलने में भी तो टाइम लगता है ना। वैसे थॉमस के बोतल सब तोड़ डाले, याद रखेगा वो। जैसे तुमने बताया वैसे ही किया। क्रिएटेड एन एलिबाई।
Thank you darling. और हाँ, सुना है तुम्हें मैंगो आइसक्रीम बहुत पसंद है। कार में एक डब्बा मिला। मुझे कभी नहीं बताया तुमने। मैं ले आती। मैंने कहा ना, तुम्हें जो भी पसंद है वो मुझे भी पसंद है। जस्ट not jenny. अरे मैं कब से बोली जा रही हूँ और तुम चुपचाप। Oh my God, Stephen, Stephen, मेरे हाथों ये क्या हो गया? तुमने ऐसा क्यों किया Stephen? Hello, police station, Mishra ji हैं? छुट्टी पे हैं? अच्छा ठीक है, सेल पे ट्राई करती हूँ। मिश्रा जी, मिश्रा जी, जैस्मिन बोल रही हूँ। वो वो नहीं, मैं ठीक हूँ। नहीं, ठीक नहीं हूँ। मतलब मुझे कुछ नहीं हुआ है, लेकिन स्टीफन, स्टीफन, किसी ने उसे मार डाला। हाँ, मैं मैं सामान लेने गई थी, वापस आई तो तो किचन के सामने पड़ा हुआ था। नहीं, सांस चेक नहीं की, पता नहीं। जल्दी आइए प्लीज, अकेली हूँ, बहुत डर लग रहा है।
अरे ये दरवाजा क्यों खुला है?
सर, अंदर से बंद नहीं किया होगा। अभी बंद करूं?
नहीं कमलेश मैडम, ये क्राइम सीन है, मर्डरर की फिंगरप्रिंट्स हो सकती है।
Good point sir.
Jasmine, Jasmine!
Mishra ji, Mishra ji,
Sir, ये लीजिए हैंडकरचीफ मैडम के लिए।
कमलेश मैडम, यहाँ पिक्चर नहीं चल रही है, जाकर पहले लाश को चेक कीजिए।
ओके सर। सर, सर लाश मिल गई।
ठीक है जैस्मिन, मैं आ गया हूं ना, सब संभाल लूंगा। आओ यहां पहले बैठो। अब बताओ क्या हुआ?
वो मैं सामान।
सर, सर इधर आइए।
सॉरी जैस्मिन, एक मिनट। हाँ, क्या है मैडम, आप मुझे बात करने देंगी?
सर, मैंने लाश की सांस चेक की, ये तो गया सर।
अरे मैडम, वो तो पहले से ही पता है।
नो नो सर, पहली बार लाइफ में लाश को चेक किया है, वो भी फ्रेश लाश। बात तो बनती है ना सर।
मैडम होश में आइए, ये पिक्चर नहीं है। काम की बात करें, पहले लाश को चौक से मार्क कीजिए।
जी सर।
डॉक्टर और फोटोग्राफर को पहले से ही मैंने इन्फॉर्म कर दिया है। लीजिए उनकी नंबर, फिर से फोन करके उन्हें याद दिलाइए। ओके?
ठीक है सर।
पर सर वो एक प्रॉब्लम है, वो मोबाइल का टॉक टाइम थोड़ा कम है सर।
वो वो कैसे? वीकली अलाउंस मिलती है, खर्च हो गई?
वो इस हफ्ते रोज लेट काम करना पड़ा ना सर, सारी सीरियल मिस हो गई। और वो कसम तेरे प्यार की सीरियल में ना बहुत टेंशन चल रहा है सर। वो सैंडी गन लेके ऋषि को मारने वाला था, तो पूरा फोन पे देख लिया। सॉरी सर वो।
ठीक है ठीक है, ये लो मेरा फोन, मगर सिर्फ उनको कॉल करना, कोई सीरियल वीरियल नहीं, समझी?
जी सर, समझ गई।
मैं जरा जैस्मिन से पूछताछ करता हूँ। सॉरी जैस्मिन, अब बताओ क्या हुआ?
स्टीफन आज काम से बहुत टायर्ड लग रहा था तो मैंने कहा तुम रेस्ट ले लो, तुम्हारा फेवरेट बकरी का सूप बनाती हूँ। फिर मैं सामान लेने गई थॉमस फूड शॉप से।
कितने बजे होंगे
हम्म, याद नहीं, शायद सात बजे।
अंदाजे से? और वापस कब आई?
वैसे एक घंटा तो लग जाता है, शायद आठ बजे।
ठीक है, फिर क्या हुआ?
वापस आई और और स्टीफन वो
Sir, sir bad news,
अब क्या हुआ कमलेश मैडम?
एक्सीडेंट हो गया सर, डॉक्टर की कार गड्ढे में गिर गई।
Not good, not good. कितनी बार कहा उनको कि वो पुरानी कार फेंक दे, दिमाग में कुछ गुस्सा भी है। हम्म, तो ऐसा कीजिए, उनसे कहिए जल्दी से टैक्सी लेकर आ जाए और बाहर जीप के सामने उनका वेट कीजिए, कहीं खो ना जाए।
ओके सर।
हाँ जैस्मिन, इस घर में कोई और दरवाजा है क्या?
हाँ, एक पिछवाड़े में है, बस बंद रहता है।
वैसे सामने के दरवाजे में कौन सा लॉक है?
लैप स्टाइल।
तो जब बाहर गई लॉक करके गई, और वापस आने पर
हाँ, चाबी से खोला था।
यानी बंद था, है ना?
हाँ।
हम्म, माय गॉड, समझ गया, पता चल गया किसने किया।
क्या?
ये तो इनसाइड जॉब है जैस्मिन, जिसने भी किया स्टीफन की जान पहचान का होगा। स्टीफन ने खुद उसे अंदर बुलाया होगा। देखो यहां बातचीत हुई और वहां उसने किसी भारी चीज से मारा होगा। मर्डर वेपन शायद साथ में ही लाया होगा। एक बार वो वेपन हाथ में लग जाए।
Don't worry inspector, problem solve. मैं आ गया हूं ना, तो अब सब कुछ सॉल्व कर देंगे।
आइए डॉक्टर, मगर फोटोग्राफर का क्या हुआ?
सर, जब कार गड्ढे में गिरी ना तो फोटोग्राफर को चोट लगी
ओह my God,
और इतना खून निकला कि पूछिए मत। सुन के ही मेरा तो हार्ट फेल ही हो गया। ये डॉक्टर ने तुरंत एम्बुलेंस बुला के सब तैयारी कर दी। क्या बात है डॉक्टर।
I think of everything you know.
अच्छा, तो फोटो कौन लेगा?
ये लो फोटोग्राफर का कैमरा। मैंने बोला ना, I think of everything.
Photo आप?
हाँ सर, बहुत अच्छी फोटो लेते हैं। बाहर मुझे सारे फोटो दिखाए फेसबुक में।
क्या?
हाँ सर, उनकी बेटी की पार्टी के। कितनी प्यारी बच्ची है, हाय हाय हाय।
कमलेश मैडम, ये क्राइम सीन है, कोई बर्थडे पार्टी नहीं। ओ my, sorry sorry madam, please अब रोना शुरू मत करो। अब काम पे लगे।
ठीक है सर, थोड़ा इमोशनल हो गई। वैसे मैडम कैसी हैं?
ठीक है, अभी बात कर रही थी, वो देखो बेचारी वहां कोने में बैठ के स्वेटर बना रही है। डिस्टर्ब मत करना। तो डॉक्टर, वो photo?
Inspector, don't worry, I can take the crime scene pictures. इस फोटोग्राफर के साथ I have work before, मैं संभालूंगा। जब मैं अंदर आया तो आप मर्डर वेपन की बात कर रहे थे, है ना?
Yes, of course.
I will help you. In such cases I have a feeling, a sixth sense. इस मर्डर वेपन को सूंघ कर भी पता लगाएंगे।
डॉक्टर, क्या बोला आपने? सूंघ? तो मेरी नाक में एक सुगंध आ रही है, आपको भी आ रही है?
नहीं तो?
मुझे तो आ रही है, अभी ढूंढ के निकालती हूँ। लो, किचन से आ रही है। हम्म, ये तो ओवन से आ रही है। सर, सर ये तो बकरे की टांग है। क्या सुगंध है। मैडम, मैडम डिनर बना रही थी क्या?
हाँ, भूल गई थी। एक मिनट, आती हूँ। स्टीफन की फेवरेट है, उसके लिए रोस्ट कर रही थी। अब क्या करूँ इसका? हूँ, क्या आप सबने डिनर कर लिया है?
नहीं मैडम, सीधे स्टेशन से आ रही हूँ।
जैस्मिन, तुम क्यों चिंता करती हो? काम में ऐसा होता है, हम संभाल लेंगे।
नहीं, ऐसे कैसे छोड़ दूँ? मेरे घर आए हैं, ऐसे भूखे नहीं जाने दूंगी।
जी सही बात है,
आप सब मुझे हेल्प करने आए हैं। स्टीफन को भी बुरा लगेगा। बहुत लेट हो गया है, प्लीज़ मेरे लिए। लेकिन अब सूप बनाने के लिए टाइम नहीं है।
कोई प्रॉब्लम नहीं मैडम, काट के खा लूंगी।
कमलेश मैडम, जरा चुप रहेंगी please।
It's all right inspector, उनको भूख लगी है। Jasmine will also have a distraction, करने दो। वैसे भी मुझे लाश एग्जामिन करनी है, फोटो लेनी है। I will get started.
अभी किचन में जाकर बाकी डिनर तैयार करती हूँ।
सर, वैसे कुछ आइडिया मिला कि किसने मर्डर किया है?
हाँ, एक बात तो साबित हो चुकी है, ये मर्डर स्टीफन के जान पहचान वालों ने ही किया है।
सच्ची में? जान पहचान वाला? सर, मुझे पता चल गया किसने किया है। और ये पिक्चर विक्चर नहीं है सर, दिमाग लगा के सोचा है। हाँ
अच्छा, तो बताओ कौन है? हम भी सुने।
ये ज़रूर सेबेस्टियन ने किया है।
कौन सेबेस्टियन?
वही, वो जेनी का भाई।
कौन? वो बार सिंगर जेनी? मगर क्यों?
क्या सर, आपको कुछ भी पता नहीं? कैसे इंस्पेक्टर हो जी? ऐसे कैसे कातिल को ढूंढेंगे? बहुत दिनों से स्टीफन जी और जेनी का चक्कर चल रहा था।
क्या? Not possible.
Possible है सर। एक दिन सेबेस्टियन ने स्टीफन जी को बार के पीछे धमकाया, पूरी बोतल पी के चिल्लाने लगा, स्टीफन साले, चार महीने में बाप बनने वाला है तू, जेनी के साथ चक्कर चला रहा है, सटक ले नहीं तो मरेगा तेरी तो साले।
कमलेश मैडम, थोड़ा शांत हो जाइए। जैस्मिन सुनेगी तो और दुखी हो जाएगी।
सॉरी सर, फिर से इमोशनल हो गई।
मैडम, ये काम सेबेस्टियन नहीं कर सकता।
नहीं सर, मैंने खुद देखा है।
मैडम, कुछ दिन पहले सेबेस्टियन को तोड़फोड़ करने के मामले में मैंने ही अंदर डाला था।
ओह अच्छा।
हाँ, और वो इतना पिया हुआ था कि मैंने बोला कि दो दिन और अंदर रख लो। ठीक है, अब इस बात को आगे मत बढ़ाओ। जैस्मिन को यह सब कभी नहीं पता चलना चाहिए।
पर हमको सब पता है इंस्पेक्टर, I know everything.
अच्छा, तो आपके एग्जामिनेशन से क्या पता चला डॉक्टर?
हम्म, सर की चोट से लगता है must be a strong weapon. एक ही वार से मार डाला, लेकिन वेपन क्या है ये कहना मुश्किल है, लेकिन ब्लंट होगा।
डिनर रेडी है, बकरे की टांग। थोड़ा खा लीजिए प्लीज़, बहुत भूखे होंगे।
इस हालत में भी आपकी हॉस्पिटैलिटी के लिए thank you. I am very sorry about Stephen, but don't worry, we will find the murder weapon and we will find the killer.
Thank you doctor. Mishra ji, Kamlesh madam, लीजिए प्लीज़। जब तक आप इसे ख़त्म नहीं करते मुझे चैन नहीं मिलेगा।
मैडम, आप क्यों चिंता करती हैं? जो भी बचेगा मैं अपने मिस्टर के लिए ले जाऊंगी।
डॉक्टर, मुझे लगता है ये मर्डर वेपन कोई हैवी मेटल का बना होगा।
हो सकता है, बहुत सारे सैंपल्स कलेक्ट किए हैं, देखते हैं।
वैसे टाइम ऑफ डेथ क्या है डॉक्टर?
हम्म, करीब साढ़े सात।
Oh my God, that means यहां से जैस्मिन गई और पीछे पीछे कातिल आया।
सर, आपको कैसे पता है कि कातिल आदमी है?
<laughs> कमलेश मैडम, आपको क्या लगता है कि कातिल कोई औरत हो सकती है?
क्यों नहीं, हम आदमी से कम थोड़ी ना है। जाओ जाके मेरे मिस्टर से पूछो।
मैडम, बात यह है कि मर्डर वेपन बहुत भारी है और किसी को उसको अंदर लाने के लिए ताकत की जरूरत है। <laughs> ये कोई साक्षी मलिक ही कर सकती है।
हम्म, तो और क्या पता चला?
कातिल ने पीछे से वार किया है।
ओह, आई सी।
मिश्रा जी, अब आप यहां खड़े हो जाइए प्लीज। Thank you. अब जोर से मारने के लिए दोनों हाथ को ऊपर उठाइए। वेरी गुड। आ, एक मिनट, एक मिनट।
क्या हुआ डॉक्टर?
आपके हाथ के एंगल से लगता है कि कातिल जरूर आपसे छोटा है। ही शॉर्टर देन यू। बस मेरे शोल्डर तक उसका हाइट होगा।
सर सर, मैंने पकड़ लिया, कातिल को पकड़ लिया। एक minute Jasmine madam Jasmine madam, एक मिनट, यहाँ आइए।
अरे अरे, जैस्मिन को क्यों डिस्टर्ब कर रही हैं आप?
अरे बताती हूँ सर, थोड़ा शांत तो रहिए। जैस्मिन मैडम प्लीज यहाँ आइए, यहाँ खड़े हो जाइए।
कहाँ? क्यों?
बताती हूँ। अब जोर से मारने के लिए दोनों हाथों को ऊपर उठाइए।
पर पर क्यों?
कीजिए ना प्लीज। देखा देखा, मैंने पकड़ लिया ना।
क्या बकवास है मैडम, आप कहना क्या चाहती है कि जैस्मिन ने यह कत्ल किया है? नॉनसेंस.
हे भगवान, मेरा मतलब वो नहीं था सर। जैस्मिन मैडम बुरा मत मानिए प्लीज। मेरा मतलब ये था कि कातिल की हाइट और मैडम की हाइट एकदम बराबर है, है कि नहीं? अब पकड़ेंगे साले को।
Kamlesh madam, you are absolutely correct.
Thank you sir.
आपने कमाल कर दिया। I am impressed. अगर कातिल जैस्मिन की हाइट का है और बहुत स्ट्रांग भी है, वो तो छोटा होगा, तगड़ा होगा।
बिल्कुल बॉडी बिल्डर टाइप, दंगल के आमिर खान जैसा होगा।
Good good good, very good.
हम्म
तो कल ही मोहल्ले के सारे फिटनेस क्लब की छानबीन शुरू करते हैं।
फिंगरप्रिंट के मैच से जरूर पकड़ लेंगे।
लेकिन उसके लिए तो मर्डर वेपन चाहिए डॉक्टर।
<laughs> वो भी मिल जाएगा। पूरा एरिया चेक कीजिए। Who knows, it may be right under our nose.
हाँ डॉक्टर, उस मर्डर वेपन का एक भी टुकड़ा मिल गया ना तो ये केस सॉल्व हो जाएगा। सिर्फ एक टुकड़ा।
सर पहले इस बकरी का एक टुकड़ा खाकर देखिए, आपकी बात सच निकलेगी और मैडम भी खुश रहेंगी।
बलि के बकरा रोवे हर हर माँ से करे गुहार। बलि के बकरा रोवे हर हर माँ से करे गुहार। बचाला देवी हो आज जिंदगी हमार।
क्या आपको नाटक, नौटंकी, किस्से और कहानियां सुनना पसंद है? तो फिर आ जाइए and add drama to your life with me Rajeev Nema. America's biggest Indian theatre group Naatak is now on radio.